दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल scholar english पर। मेरा नाम है Dipika Kumavat और मैं इस चैनल पर वेरियस कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए english सब्जेक्ट टीच करती हूँ। तो बेसिकली आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं the Hindu editorial का vocab एनालिसिस। आशा करती हूँ कि आप इन सेशंस के साथ रेगुलरली जुड़ रहे हैं और इनका बेनिफिट भी उठा रहे हैं। इन सेशंस का मकसद है आपकी vocab पावर को और ज़्यादा इन्हेंस करना, और ये जो vocab सेशंस है ये बैंक, एसएससी, रेलवे, यूपीएससी या फिर किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए इक्वली बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो चलिए और ज़्यादा देर ना करते हुए बढ़ते हैं हमारे vocab शो की तरफ और जानेंगे कि आज का हमारा सबसे पहला वर्ड कौन सा है। तो आज का हमारा सबसे पहला वर्ड है कन्फाउंड। कन्फाउंड का मतलब होता है आश्चर्य करना, और ये हमारे पास पार्ट ऑफ स्पीच में वर्ब है यानी कि क्रिया है। सिनोनिम इसका होता है अमेज या फिर एस्टॉनिश यानी कि आश्चर्यचकित कर देना। अब एग्जाम्पल देखेंगे। एग्जाम्पल इसका है the murder case has confounded investigators, यानी कि मर्डर केस ने इन्वेस्टिगेटर्स को पूरी तरह से चौंका दिया। इस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो कन्फाउंड इस वर्ड का अलग-अलग सेंटेंसेस में यूज़ कर सकते हैं। इसी के साथ हम आगे बढ़ेंगे हमारे नेक्स्ट वर्ड की तरफ। Then हमारा नेक्स्ट वर्ड है ड्रकोनियन। ड्रकोनियन का मतलब होता है बेरहम। जब कोई भी रूल या फिर कोई भी लॉ कठोरता से लागू किया जाए, किसी पे थोपा जाए, तब हम उसे कहेंगे ड्रकोनियन। ये हमारे पास पार्ट ऑफ स्पीच में एडजेक्टिव है यानी कि विशेषण है। सिनोनिम इसका होता है हार्श या फिर सीवर यानी कि कठोर या फिर तीव्र। एंटोनिम इसका होता है मिल्ड यानी कि सौम्य। अब एग्जाम्पल की मदद से समझते हैं। एग्जाम्पल इसका है the people of the country severely condemn the draconian law implemented by the government, यानी कि देश की जनता ने सरकार द्वारा लागू किए गए कठोर कानून की कड़ी निंदा की। इस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो ड्रकोनियन इस वर्ड का अलग-अलग सेंटेंसेस में यूज़ कर सकते हैं। Then हम आगे बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट वर्ड की तरफ और जानेंगे कि हमारा नेक्स्ट वर्ड कौन सा है। Then हमारा अगला वर्ड है इनक्योर। इनक्योर का मतलब होता है झेलना, संभालना या फिर भुगतान करना किसी चीज़ का, उसे हम कहेंगे इनक्योर। ये हमारे पास पार्ट ऑफ स्पीच में वर्ब है यानी कि क्रिया है। सिनोनिम इसका होता है सफ़र या फिर सस्टेन यानी कि सहन करना। एंटोनिम इसका होता है अवॉइड यानी कि टालना, परहेज करना। अब एग्जाम्पल इसका है Nitin paid all the expenses incurred by him through the accident, यानी कि नितिन ने एक्सीडेंट में हुए सभी खर्चों का भुगतान किया। इस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो इनक्योर इस वर्ड का अलग-अलग सेंटेंसेस में यूज़ कर सकते हैं। Then इसके बाद हमारा अगला वर्ड है स्क्रैप। स्क्रैप का मतलब होता है निकाल देना, समाप्त करना। जब भी किसी प्लान, पॉलिसी या फिर लॉ को जो है वो ख़त्म किया जाता है तब हम उसे कहेंगे स्क्रैप। ये हमारे पास पार्ट ऑफ स्पीच में वर्ब है यानी कि क्रिया है। सिनोनिम इसका होता है एबंडन यानी कि समाप्त करना, ख़त्म करना।
एंटोनिम इसका होता है कीप या फिर रिस्टोर, यानी कि रखना। अब एग्जाम्पल की मदद से समझते हैं। एग्जाम्पल इसका है the company scrapped many employees from the office, यानी कि कंपनी ने बहुत सारे एम्प्लॉयज़ को, बहुत सारे कर्मचारियों को ऑफिस से निकाल दिया। इस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो स्क्रैप इस वर्ड का अलग अलग सेंटेंसेस में यूज़ कर पाएंगे। इसी के साथ हम आगे बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट वर्ड की तरफ। देन हमारा वर्ड है अनटेनेबल। अनटेनेबल का मतलब होता है असमर्थनीय। जब हम किसी ऑब्जेक्शन या फिर अटैक से खुद को डिफेंड नहीं कर सकते, खुद को बचा नहीं सकते, उसे हम कहेंगे अनटेनेबल। ये हमारे पास पार्ट ऑफ स्पीच में एडजेक्टिव है, यानी कि विशेषण है। सिनोनिम इसका होता है अनडिफेंडेबल। अनडिफेंडेबल का मतलब होता है बचाव न कर पाना। एंटोनिम इसका है डिफेंसिबल, यानी कि बचाव करना, खुद को बचा लेना। एग्जाम्पल इसका है the little boy is in an untenable situation with his parents arguing, यानी कि एक छोटा सा बच्चा अपने माता पिता से बहस करते समय खुद का बचाव नहीं कर पा रहा था। इस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो अनटेनेबल इस वर्ड का अलग अलग सेंटेंसेस में यूज़ कर पाएंगे। देन अगले वर्ड पे हम बढ़ते हैं और हमारा नेक्स्ट वर्ड है अपीज़। अपीज़ का मतलब होता है खुश करना या फिर मनाना। जब किसी की डिमांड या फिर बात मान के उन्हें खुश किया जाता है तब हम उसे कहेंगे अपीज़। ये हमारे पास पार्ट ऑफ स्पीच में नाउन है। सिनोनिम इसका होता है कंसुलेट या फिर प्लेसिट, यानी कि मनाना। एंटोनिम इसका होता है प्रोवोक या फिर इन्फ्लेम, यानी कि भड़काना या फिर उकसाना किसी को। अब एग्जाम्पल देखते हैं। एग्जाम्पल इसका है Neelam is trying to appease her friends, यानी कि नीलम अपने दोस्तों को खुश करने की यानी मनाने की कोशिश कर रही थी। इस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो अपीज़ इस वर्ड का यूज़ कर पाएंगे। देन हम आगे बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट वर्ड की तरफ और जानते हैं कि हमारा नेक्स्ट वर्ड कौन सा है। देन हमारा अगला वर्ड है up in arms. Up in arms का मतलब होता है विरोध करना और ये एक फ्रेज़ है। सिनोनिम इसका होता है प्रोटेस्ट। प्रोटेस्ट का मतलब होता है विरोध करना या फिर किसी चीज़ के खिलाफ होना, अगेंस्ट होना। एग्जाम्पल इसका है the students are up in arms against the new rules in the college, यानी कि कॉलेज में लागू किए नए रूल्स, नए नियमों का स्टूडेंट्स विरोध कर रहे थे। इस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो अप इन आर्म्स इस फ्रेज़ का यूज़ कर सकते हैं। इसी के साथ हम आगे बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट वर्ड की तरफ और जानेंगे कि हमारा नेक्स्ट वर्ड कौन सा है। देन हमारा अगला ही वर्ड है स्टोक। स्टोक का मतलब होता है भड़काना और ये हमारे पास पार्ट ऑफ स्पीच में वर्ब है, यानी कि क्रिया है। सिनोनिम इसका होता है प्रोवोक या फिर इंसाइट, यानी कि किसी को उकसाना या फिर किसी को भड़काना। अब एग्जाम्पल इसका है Riya is trying to stoke Meera, यानी कि रिया जो है वो मीरा को भड़काने की कोशिश कर रही थी, उसे उकसा रही थी। इस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो स्टोक इस वर्ड का अलग अलग सेंटेंसेस में यूज़ कर पाएंगे। देन हम आगे बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट वर्ड की तरफ और जानते हैं कि हमारा नेक्स्ट वर्ड कौन सा है।
देन हमारा अगला वर्ड है ओवरहॉल। ओवरहॉल का मतलब होता है सुधारना। ये हमारे पास पार्ट ऑफ स्पीच में वर्ब है, यानी कि क्रिया है। सिनोनिम इसका होता है इम्प्रूव, यानी कि सुधारना करना। एग्जाम्पल इसका है planting trees will overhaul the atmosphere, यानी कि पेड़ पौधे लगाने से एटमॉस्फेयर में सुधारना हो सकती है। इस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो ओवरहॉल इस वर्ड का अलग अलग सेंटेंसेस में यूज़ कर सकते हैं। देन हम आगे बढ़ेंगे हमारे नेक्स्ट वर्ड की तरफ और जानेंगे हमारा नेक्स्ट वर्ड। देन हमारा अगला वर्ड है स्टेटस क्वो। स्टेटस क्वो का मतलब होता है मौजूदा स्थिति। किसी भी पॉलिटिकल इशू या फिर सोशल इशू की मौजूदा स्थिति, उसे हम कहेंगे स्टेटस क्वो। ये हमारे पास पार्ट ऑफ स्पीच में नाउन है। सिनोनिम इसका होता है एग्जिस्टिंग स्टेट, यानी कि मौजूदा स्थिति। एग्जाम्पल इसका है elections are conducted to maintain the status quo in the country, यानी कि देश में अच्छी स्थिति बनाए रखने के लिए इलेक्शन कंडक्ट किए जाते हैं। इस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो स्टेटस क्वो इस वर्ड का अलग अलग सेंटेंसेस में यूज़ कर सकते हैं। देन हम आगे बढ़ेंगे हमारे नेक्स्ट वर्ड की तरफ। देन हमारा वर्ड है थ्राइव। थ्राइव का मतलब होता है फलना फूलना, बढ़ना या फिर कामयाब होना। ये हमारे पास पार्ट ऑफ स्पीच में वर्ब है, यानी कि क्रिया है। सिनोनिम इसका होता है ब्लूम या फिर सक्सीड, यानी कि सफल होना। एंटोनिम इसका होता है फेल या फिर स्टैग्नेट, यानी कि असफल होना, हार जाना। एग्जाम्पल इसका है the country is thriving in its economy as per the records, यानी कि रिकॉर्ड के अनुसार देश अपनी अर्थव्यवस्था में समृद्ध है। इस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो थ्राइव इस वर्ड का सेंटेंसेस में यूज़ कर पाएंगे। देन हम आगे बढ़ेंगे हमारे नेक्स्ट वर्ड की तरफ और जानेंगे हमारा नेक्स्ट वर्ड। देन हमारा वर्ड है बारिंग। बारिंग का मतलब होता है को छोड़कर या फिर के सिवाय। जब कोई चीज़ करने से रोकी जाती है तब हम उसे कहेंगे बारिंग। ये हमारे पास पार्ट ऑफ स्पीच में वर्ब है, यानी कि क्रिया है। सिनोनिम इसका होता है प्रोहिबिट या फिर प्रेक्ल्यूड, यानी कि रोकना। एंटोनिम इसका होता है एडमिट या फिर एक्सेप्ट, यानी कि मानना या फिर स्वीकार करना। अब एग्जाम्पल की मदद से समझते हैं। एग्जाम्पल इसका है smoking are barred inside any educational institution, यानी कि किसी भी शैक्षणिक संस्था में धूम्रपान वर्जित है। इस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो बारिंग इस वर्ड का यूज़ कर सकते हैं। देन हम बढ़ेंगे हमारे नेक्स्ट वर्ड की तरफ। देन हमारा वर्ड है ब्लिप। ब्लिप का मतलब होता है चूकना, कंफ्यूज होना या फिर समझ ना पाना। ये हमारे पास पार्ट ऑफ स्पीच में नाउन है। सिनोनिम इसका होता है कंफ्यूज और एग्जाम्पल है Riya is in a slight blip in choosing her career, यानी कि रिया अपना करियर चुनने में चूक रही थी। इस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो ब्लिप इस वर्ड का अलग अलग सेंटेंसेस में यूज़ कर सकते हैं। देन हम आगे बढ़ेंगे हमारे नेक्स्ट वर्ड की तरफ। देन हमारा वर्ड है आइंग। आइंग का मतलब होता है नज़र रखना, किसी चीज़ को ध्यान से इंटरेस्ट के साथ देखना, उसे हम कहेंगे आइंग।
ये हमारे पास पार्ट ऑफ स्पीच में वर्ब है यानी कि क्रिया है। सिनोनिम इसका होता है सी या फिर ऑब्जर्व यानी कि देखना या फिर नज़र रखना। एंटोनिम इसका होता है इग्नोर यानी कि टालना या फिर नज़रअंदाज करना। एग्जाम्पल की मदद से समझेंगे। एग्जाम्पल इसका है Neeta is eyeing at her parents who are involve in cooking, यानी कि नीता अपने पेरेंट्स को देख रही थी यानी नज़र रख रही थी जो कि खाना बना रहे थे। इस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो आइंग इस वर्ड का यूज़ कर पाएंगे। Then हम आगे बढ़ेंगे हमारे नेक्स्ट वर्ड की तरफ। Then हमारा अगला वर्ड है कंकॉमिटेंट। कंकॉमिटेंट का मतलब होता है संबंधित या फिर शामिल। ये हमारे पास पार्ट ऑफ स्पीच में एडजेक्टिव है यानी कि विशेषण है। सिनोनिम इसका होता है कनेक्टेड यानी कि जुड़ा हुआ। एंटोनिम इसका होता है अनरिलेटेड यानी कि कोई संबंध ना होना। एग्जाम्पल है diabetes are natural concomitant for all age people this days, यानी कि आजकल डायबिटीज़ सभी उम्र के लोगों के लिए स्वाभाविक रूप से संबंधित है। इस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो कंकॉमिटेंट इस वर्ड का अलग अलग सेंटेंसेस में यूज़ कर सकते हैं। Then हम आगे बढ़ेंगे हमारे नेक्स्ट वर्ड की तरफ और जानेंगे हमारा नेक्स्ट वर्ड कौन सा है। Then इसके बाद हमारा वर्ड है प्रूडेंट। प्रूडेंट का मतलब होता है विवेकी, जो भविष्य की चिंता करता हो या फिर सोचता हो उसे हम कहेंगे प्रूडेंट। ये हमारे पास पार्ट ऑफ स्पीच में एडजेक्टिव है यानी कि विशेषण है। सिनोनिम इसका होता है वेल जज यानी कि अच्छा निर्णय लेना। एंटोनिम इसका होता है इम्प्रूडेंट यानी कि जो किसी के बारे में सोचता ना हो। एग्जाम्पल इसका है it would be prudent if everyone follows the rules while driving, यानी कि वाहन चलाते समय अगर सभी लोग नियमों का पालन करें तो ये हमारे लिए अच्छा होगा। इस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो प्रूडेंट इस वर्ड का अलग अलग सेंटेंसेस में यूज़ कर पाएंगे। Then हम आगे बढ़ेंगे हमारे नेक्स्ट वर्ड की तरफ और जानेंगे कि हमारा नेक्स्ट वर्ड कौन सा है। Then हमारा अगला वर्ड है एक्सपल्जन। एक्सपल्जन का मतलब होता है निकाला जाना, किसी को कोई संगठन यानी कि ऑर्गेनाइजेशन छोड़ने के लिए मजबूर करना, धमकी देना, उसे हम कहेंगे एक्सपल्जन। ये हमारे पास पार्ट ऑफ स्पीच में नाउन है। सिनोनिम इसका होता है रिमूवल यानी कि निकालना। एंटोनिम इसका होता है एडमिशन यानी कि प्रवेश करना। एग्जाम्पल इसका है the political party threaten the member with expulsion, यानी कि पॉलिटिकल पार्टी के नेता ने मेंबर्स को निकल जाने की धमकी दी। इस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो एक्सपल्जन इसका यूज़ कर सकते हैं। Then हम आगे बढ़ेंगे हमारे नेक्स्ट वर्ड की तरफ। Then हमारा वर्ड है वांटेज। वांटेज का मतलब होता है श्रेष्ठता, किसी चीज़ का अच्छा दृश्य दिखने वाला स्थान या फिर स्थिति, उसे हम कहेंगे वांटेज। ये हमारे पास पार्ट ऑफ स्पीच में नाउन है। सिनोनिम इसका होता है व्यू पॉइंट या फिर स्टैंड पॉइंट यानी कि दृश्य या फिर नज़ारा। एग्जाम्पल इसका है Arnav stood at the vantage and capture all the beautiful pictures in his camera, यानी कि अर्नव बहुत ही अच्छे और सुंदर नज़ारे के पास खड़ा था और उसने अपने कैमरा में इसकी तस्वीर भी ली। इस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो वांटेज इस वर्ड का अलग अलग सेंटेंसेस में यूज़ कर सकते हैं। Then हम आगे बढ़ेंगे हमारे नेक्स्ट वर्ड की तरफ और जानते हैं कि हमारा नेक्स्ट वर्ड कौन सा है।
देन हमारा अगला वर्ड है विंडिक्टिव। विंडिक्टिव का मतलब होता है सज़ा देने वाला या फिर बदला लेना, किसी को नुकसान पहुंचाने की इच्छा रखना क्योंकि उस व्यक्ति को लगता है कि मुझे भी नुकसान पहुंचाया गया है इसीलिए मुझे भी बदला लेना चाहिए, उसे हम कहेंगे विंडिक्टिव। ये हमारे पास पार्ट ऑफ स्पीच में एडजेक्टिव है यानी कि विशेषण है। सिनोनिम इसका होता है रिवेंजफुल यानी कि बदला लेने वाला। एग्जाम्पल इसका है John's vindictiveness to kill his enemy is increasing day by day, यानी कि अपने दुश्मनों को मारकर बदला लेने की भावना जॉन में दिन ब दिन बढ़ती जा रही है। इस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो विंडिक्टिव इस वर्ड का यूज़ कर सकते हैं। इसी के साथ हम आगे बढ़ेंगे और जानेंगे कि आज का हमारा लास्ट वर्ड कौन सा है। तो आज का हमारा सबसे लास्ट वर्ड है प्रिकेरियस। प्रिकेरियस का मतलब होता है परेशानी में होना या फिर सुरक्षित न होना। ये हमारे पास पार्ट ऑफ स्पीच में एडजेक्टिव है यानी कि विशेषण है। सिनोनिम इसका होता है इनसिक्योर यानी कि सुरक्षित ना होना। एंटोनिम इसका होता है सेफ यानी कि सुरक्षित होना। एग्जाम्पल इसका है the little boy is living under a precarious circumstances यानी कि वो छोटा सा लड़का विषम परिस्थिति में जी रहा है। इस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो प्रिकेरियस इस वर्ड का अलग अलग सेंटेंसेस में यूज़ कर पाएंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर वीडियो पसंद आया हो तो do like this video, subscribe the channel and share as much as you can. Till then keep learning. Thank you.